हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंद संग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास नाहींत स्पिंट पेच का पॉलिनोमियल शेप्टर का लेक्चर न हमारा सबसे पहला टोपीक है वह है डिगरी ओफट पोलिनोमियल का क्या मिणिंग होता है इसको में एक जम्पल से समन्ने की कोसिक निथे तो देखिए एक पी एक हमारे पास पोलिनोमियल है पोलिनोमियल क्या होता है यह सारी सीज़ए मैं अल्रेडि आप और लोगों को फर 4x plus 7 या minus 7 ले लिए यह एक polynomial है polynomial की पैचान कैसे करते हैं कि जितने भी variables है उन सब की power क्या हो नीची whole number यहाँ पर variable की power 3 है यहाँ यहाँ पर 2 है यहाँ पर variable की power 1 है यहाँ पर variable है ही नहीं तो इसकी power कितनी है 0 है तो यहाँ मैं लिख देता हूँ यहाँ variables क्या है यहाँ यहाँ भी x है यहाँ भी x है यहाँ भी x है यहाँ variable है ही नहीं तो cross कर देता हूँ यहाँ उनकी power लिखता हूँ यहाँ पर variable की power 3 है यहाँ variable की power 2 है यहाँ variable की power 1 है यहाँ variable है नहीं तो power कितनी है 0 है तो हमने यहाँ पर यह सब की powers लिख लिए अब हमारे को तो क्या पढ़ना था degree क्या होती है इस polynomial की degree क्या होती है तो हमने हर एक term की power लिख लिख लिए power किसकी लिखने है only variable कि द्यार नखना constants की power से कोई मतलब नहीं अभी मैं एक example से समझाँगा तो देखें इन सभी powers में येवाली पावर हाईयस्ट है क्या डेटेस्ट बोल सकते हो यह लार्जस बोल सकते हो तो यह जो इसी क्रेटेस्ट है लार्जट है थिक ब्ब्ब्रकर को क्या बोला जाता है degree of Poy Catholics if Poy 농intendo bola जाता है इस पूरेespère donc क्या कि छा ईस्ट पावर कितनी थीन तो डिग्री ओफ पोलिनोमियल यह जो पी एक्स हमारा पोलिनोमियल था ना उसके डिग्री कितनी हो गई 3 हो गई आई होप आप लोगों को डिग्री का मीनिंग समझ में आगया होगा तो मैं यह लिख भी देता हूं हाइस्ट पावर ओफ हाइस्ट पावर बोल दो यह एक्स्पोनेंट बोल सकते होँ एक्स्पोनेंट ओफ वेरियेबल जो भी वेरियेबल होगा उसका जो हाइस्ट पावर होंगी वो क्या केलाएगे डिग्री केलाएगे पूरे पोलिनोमियल के फॉर एक्जामपल एक ओड ले हम तो देखो तो अभी यहां बताओ एक पोलिनोमिय लेता हूं मैं एक्स बराबर 5 एक्स पावर 4 माइनस 3 एक्स स्कूर प्लस 7 एक्स पावर 5 तो आप लोगों को इसकी डिग्री बतानी है तो देखो ज्यादा तर लोग क्या करेंगे जो वो रटते हैं तो रटेंगे तो क्या होगा उसको दिमाग में बिठा लेते हैं कि जो सबसे ज्यादा कई डिग्री है लेकिन वह दिमाग में लगाते की हमें केवल वेडिबल्स की पावर रेख नहीं है कि अलिक्ण नहीं संजाने के लिए तो आप लोग चाहूँ तो लिख सकते हो या याद रख सकते हो तो इसमें हाइस कितना है तो हम बोलेंगे जो डिगरी होगी वो बराबर कितनी होगी 4 होगी I hope आप लोगों को मतलब समझ में आ गया होगा यहां पे degree 5 नहीं होगी not equal 5 क्यों क्यों क्योंकि यह 7 की power है और 7 एक constant है I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आ गया होगा अब कई बार क्या होता है यहां मैं आप लोगों को और चीज समझाता हूं कई बार एक से ज़्यादा variables दे देते हैं जैसे एक एक जाम पल्लू में 2x square y minus 3xy cube यह x square y cube plus 2 यह मालव 4 x square y square z square ऐसे दे दिया तो यहां एक से ज़्यादा variables हो तो क्या करेंगे तो तब हम क्या करते हैं हर एक term की अलग से power निकालते हैं तो पहले इस term की power निकालेंगे तो इसकी power कैसे निकाली जाती है सभी variables की powers का sum कर दो तो यहाँ पर इसकी power कैसे निकलेगी 2 plus 2, कितनी होगी 4 ऐसे इसकी power कितनी होगी 2 plus 3, which is equal to 5 और इसकी power कितनी होगी 2 plus 2 plus 2 is equal to 6 6 क्या है, highest है तो इस पूरे expression की जो degree होगी वो कितनी होगी 6 होगी I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आगया होगा, यह 6 है मैं इदा लिख देता हूँ थोड़ा सा अगर आप लोगों को visible नहीं है तो तो इसकी जो degree होगी वो कितनी होगी 6 होगी मैं एक बाद देख लेता हूँ यह visible है क्या हाँ, अब visible है तो देखें तो इसकी degree कितनी होगी 6 क्योंकि highest है 6 तो अभी यह भी ध्यान रखना कि अगर बहुत सारे variables हो तो सभी terms की अलग से degree निकालो कैसे निकालोगे, सभी variables की जो powers है, उनको क्या कर लो add कर लो, तो हमारे को हर एक term की degree निकालोगे, और में से सबसे highest वाली जो होगी वह हमारी degree हो जाएगे, उस पूरे expression की यानि उस पूरे polynomial की, I hope यह चीज आप लोगो को समझ में आ गई होगी यहाँ एक छोटा सा note है, वह भी मैं बता देता हूँ, देखो यहाँ देखो, यहाँ यह constant वाला term है, यह वाला term कुन सा है, constant वाला term है क्योंकि यहाँ पर variable है नहीं तो constant है, तो जो भी constant वाला term होगा ना, उसकी degree आप लोगों को कितरी दिखरी होगी अगर only minus 7 होता, यह कोई constant होता only, constant जैसे कि example के तौर पर minus 2 ले लिया तो minus 2 के साथ कोई variable है नहीं, तो इसकी जो power होगी, यह degree बोल सकते हो, अगर minus 2 ही अकेला, तो इसकी जो degree होगी, वह बराबर कितनी होगी, 0 होगी I hope इसका meaning भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आगया होगा, आगे हम लोग जब types of polynomials में पढ़ेंगे तो एक type पढ़ेंगे degree के basis पे, तब मैं और अच्छे से इसको explain कर दूँगा, अभी के लिए बस इतना सा ध्यान रखो, कि polynomials में जो variables होगे, variables की जो highest power होगी, जो highest power होगी, उस highest power को हम क्या बोलते हैं, उस पूरे expression की degree बोलते हैं, अब हमारा next topic है, तो हमारा degree of polynomial खतम हो गया, अगला topic है, types of polynomials, तो types of polynomials को हमने 3 category में डिवाइड किया है, सबसे पहले type से जो हमने category बनाई है, वो है, based on number of distinct variables, variables अलग-अलग होने चाहिए, अब इसका क्या मतल variable x है, यह variable x, तो अगर हम कोई पूचे की बता है, इसमें कितने variables used होएं, इसमें 3 variables used नहीं होएं, एक ही variable तीन जगे यूज होएं, तो हम यहापर distinct variable नहीं बोलेंगे, यहापर एक ही variable है, तो यहाँपर मैंने क्या बोला distinct variable होने चाहिए, जैसे 1x है, तो दूसा y, तीसरा z, या ऐसा कोई अधर वेडियेबल हो सकते हैं तो different variables होंगे उसके basis पे क्या होगे distinct variable की basis पे किस नाम से जाना जाएगा हो तो देखो number of variables एक हो तो ऐसे polynomial को हम बोलते है univariate क्या बोलते यूनिवेडियेट यूनिका मतलब 1 होता है Variate मतलब variable, जिसमें 1 variable एक वारियेबल हो, for example, X square plus X plus 1, इसमें only X, एक वेयेबल को एच हो है, तो इसको क्या बोल देंगे, हम लोग, Univariate, दूसरा है, जिसमें 2 variables हो, इसको हम बोलते है, bi-variate, by का मतलब होता है, 2, और variate का मतलब variable, तो देखो X squared Y and 3 तो यह अपर X and Y क्या होँए दो variables होए, दोनों अलग अलग है इसलिए क्या बोले, distinct variables होने जिसमें 3 होँ, इसको tri-variate बोलते है tri का मतलब होता है 3 by का मतलब होता है 2 uni का मतलब होता है 1 and tri का मतलब होता है 3 और variate का मतलब variables तो एक X यूज हो है, एक Y यूज हो है, एक Z यूज हो है, तो तीन वेरियेबल्स मिलके बनावा है यह expression, यह वाला, तो यह क्या कहलाएगा, ट्राई वेरियेट कहलाएगा, I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गई होगी, और इन जनरल क्या कर देते हैं, तो और मोर वेरिय नेक्स लाइड पर हम लोग दो डिफरेंट टाइप के वह है, के टेगरी है, जिसे हमने टाइप्स बनाए है, वह हम देखते हैं, तो इसको वीडियो को पोच करके अच्छे से नोट कर लीजिए, अब हम देखते हैं, दो टाइप के और पोलिनोमियल को के टेगराइज किया हमने दो टाइप से उनको देखते हैं, तो दूसरा टाइप है हमारा बेस्टोन नमबर ओफ टाम्स, यह आप लोगों ने पढ़ा हुआ होगा, एर्थ किलास में भी आया था, कि नमबर ओफ टाम्स के वेसिस में, पोलिनोमियल को किस तीस टाइप से लिख सकते हैं, तो तो जिसमें एक तरम हो, उसको हम क्या बोलते हैं, मोनोमियल, जैसे हैं आपर 2X लिखा, माइनस 3X लिखा, कोमा से से ब्यान रखना तो यह अलग-अलग यह एकजांपल से, अब यहां देखो, पहली नजर में तो देखते ही यह से लगता है कि इसमें दो टम्स है, लेकिन य यह वाले दोनों टम्स लाइक टरम्स हैं, तो लाइक टरम्स को क्या किया जाता है, एड किया जा सकता है, तो इनको हम कमाइड करके क्या वेख सकते हैं, 5X तो 5X से 1 सिंगल टरम है, तो इसको भी क्या बोलेंगे, मonomial बोलेंगे, I hope आप आप लोगों को इसका मीनिंग समझ म पहरे नीकर है तो इनको एड़ करके किया लिए लिख सकते हैं 5 एट को साथ में माइनस चली रहे तब यह कितने टाम सो तो यह भी एक बारोमेव का एक जमपल हो जिसमें तीन तम्स पुट यह पुटेमिल बोल देते हैं तो दैको 2X 3Y –7 आपज यह जो तीनो तम्स यह जित्ने भी तरम सोगे नहां वह अलग अलग होनी चाहिए अगर अलग अलग है यह उनलाइक टाम्स है तो जितने टाम्स होंगे उसके वेसिश्ष का नाम होगा, एक टाम होगा तो monomial, दो टाम्स होगे तो binomial, तीन टाम्स होगे तो trinomial, इनके मैंने examples भी आपर लिख दिये, इन जनरल क्या किया रहता है 2 एर 2 से ज्यादा टम सो थे टू और मोर टर्म अगर है तो उनको हम क्या बोल देते हैं पॉलिणोम्यल बोल देते हैं लेकिन यह चीज हमेंसा ध्यान रखनी है कि जो वेडिययर्बस होंगे उनकी पावर्स हमेंसा क्या होनी चीए लुड नंबर हो नीचे तरह से जाके में उसको क्या भोलेंगे पोलिन्योमेल बोल भोल सकते हैं तो या अलग से बोलोगे तो इसको बैसे न कर्ली navigate भी तरह किसे नाम से जा की रिखिए अगर कि लाश प्रणस्राइब आप लोगों को समझा भी था यानी कि वह पॉलीनोमेल में ऐप कोन्स्टेंट होगा क्यों कि उसके साथ वेडियोगल है नहीं तो सेवन के साथ या है ही नहीं तो सेवन के साथ वेडियोगन हम क्या मान चोन सकते शेवन एक्सपावज़ीरो माल लो तो यहां नोन जीरो पॉन्स्टेंट है जैसे की बाइनस 2 7 बांगी कुछ भी जीरो को छोड़के तो लेना है तो उसकी डिग्री मेसा कितनी उती है जीरो दिग्री वाले पॉलिनोमियल को तो वहां पर क्या होता था लीनियर वड आता था लीनियर वड का मतलब है यहां पर जो भी X यूज करते थे उसकी पावर अमेसा वन होती थी X square X cube वगेरा नहीं होता था तो वहां पर कि उसका मतलब होता था linear कि जब पावर आपे यहां पर सकता है कि एक्या होती है नियुक्ती है सरी क्या मतलब को डिकी this P 232 स्प्रेंग अंग देखें आता है तू 2 डिक्री वाले को तीन वाले को कुभी को चार वाले को भूदिक बोल जाता है दो का या दो दाबल हो गया तो इसको क्या बहुत क्व गाल्य जाता है तो अविम् देखो highest power कितनी दिख रही है फाइव दिख रही होगी अब यहां है कि मैंने जगे छोड़ी इसको मैं explain करता हूं तो देखो अगर जो constant है वो क्या हो जाए 0 आजाए तो ऐसे polynomial को क्या बोलते है 0 polynomial यानि मैं यह समझा सकता हूं कि अगर जो हमारा constant यहां पर यहां पर माइनस टू इसे जीरो बिया अगर वह constant 0 बन जाए तो ऐसे polynomial अलग से नाम दे देते हैं उसको क्या बोलते है तो degree कितनी आ रही है 2 आ रही है क्योंकि x की power highest power 2 है अगर 0 के multiply में x power 10 कर दे तो भी result तो 0 यह आएगा इसके साफ से सोचे तो इसके degree कितनी होगी 10 होगी होगी ऐसे 0 multiply x power y power 101 कर दे तो इसके साफ से सोचे तो यहां पर highest power कितनी आ रही है 101 आ रही है तो इसके साफ से degree कितनी होगी 101 लेकिन इसका result भी 0 आए यहां क्या हो रहा है हम भी बता ही नहीं पा रहे है कि 0 की actual में degree कितनी होगी क्योंकि कोई भी variable इसके पहले हो सकता है कि य अगर 0 के साथ में x power 10 रहा होगा तो इसके साफ से degree कितनी होगी 10 होगी अगर 0 के साथ में y power 101 रही होगी तो इसके साफ से degree 101 रही होगी तो हम बता ही नहीं पा रहे है तो जब कभी भी 0 polynomial होगा यानि constant अगर 0 हो जाए तो उसकी degree क्या हो जाती है not defined होती है I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आगया होगा कैसा क्यों हो रहा है क्योंकि हम बता ही नहीं पारे है 0 multiply x square के साफ से 2 हो गई degree 0 multiply x power 10 मान सकते हो 0 multiply कुछ भी मान सकते हो 1 0 1 मान सकते हो तो एक जग बता ही नहीं पारे हम लोग जो topic cover करने वाले हैं वो है value of a polynomial कैसे define की जाती है कैसे find की जाती है अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगया तो वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए चैनल को subscribe जरूर कीजिए और bell icon को दबा दीजिए जिससे के आगे आने वाले सभी lectures के हैं तो चलिए मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए thank you